बिन्सिटी ऑफ क्यूबिक कृष्टल को अब एक चीशोचो जितना ज्यादा मास होगा उस कृष्टल का पर इन्सिटी होगी मास में किसका कॉंट्रिबूशन होता है number of sphere का अगर आप एक simple cubic unit cell को देखें simple cubic unit cell को एड एक FCC को देखें तो आप देखेंगे कि simple cubic unit cell में simple cubic में सिर्फ एक sphere आ रहा है जबकि FCC में आप देखेंगे तो 4 आ रहा है तो obviously density किसकी ज़्यादा होके निकल के आएगी तो यह FCC की density ज़्यादा निकल के आएगी तो यह जो चीज थी यह तो density वाली बात हो गई overall जिसमें क्या होता है numerator में mass of the crystal divided by volume of the crystal वो देखने आए है ना तो यहाँ पर बोल रखा है कि density निकलने के लिए तो चलिए उसका general formula निकलते है so the density जिसको हम लोग रोज से दिखाते हैं सो दर डेंसिटी क्या होता है density is the mass of mass of unit cell divided by mass of unit cell देखो जो unit cell की density होगी क्या वही density पूरे के पूरे crystal की होगी यस आप एक चीज देखो ना जैसा समंदर है पूरे समंदर की density क्या है जो एक बाल्टी पानी की density होगी समंदर की पानी की जो एक चमच समंदर के पानी की density होगी तो density is mass of the unit cell divided by volume of unit cell mass of unit cell divided by volume of unit cell ओके अब आप आगे देखिये mass of unit cell क्या होगा जितने उसमे number of spheres मौजूद है जितने उसमें number of spheres मौजूद है multiplied by multiplied by mass of each sphere, mass of each sphere, हर एक sphere का mass कितना होगा, into number of sphere, by एक sphere होगा, तो 1 into हर एक का mass लिख दो, 2 होंगे, तो 2 into हर एक का mass लिख दो, right, divided by, this is volume of the unit cell, this is the volume of unit cell, okay, तो इतना तो आपको समझ में आ गया होगा, density होता है, mass of unit cell by volume of unit cell, mass कैसे निकलेगा, हर एक sphere का mass multiplied by, जितने वो sphere हैं, तो वो numerator में लिख दिया, okay, अब आप एक चीज़ देखिए, number of sphere तो अपने को मालूम है, है ना, यह जो number of sphere है, यह तो अपने को मालूम है, कैसे, अगर हम लोग बात करेंगे, simple cubic unit cell की है ना, तो simple cubic unit cell में number of sphere 1 होते हैं, अगर बात करेंगे FCC की तो FCC में 4 होते हैं, अगर हम लोग BCC की बात करेंगे तो उसमें 2 होते हैं, तो यह तो चलो अपने को पता है, number of sphere का क्या करना है, mass of each sphere, हर एक sphere का mass क्या होगा, तो ज़रा इसके लिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, क्या जब आप किसी भी substance का एक mol उठाते हैं, तो एक mol में, एक mol का जो वजन होता है, क्या वही उसका molar mass होता है, है ना, एक mol का जो वजन होता है, वही उसका molar mass होता है, एक मोल का जो वजन होता है क्या वही मोलार मास होता है अच्छा मोलार मास को मैं कैपिटल M से दिखा रहा हूँ मोलार मास क्या होता है एक मोल ऑफ पार्टिकल्स का वजन अब उस पार्टिकल में एटम हो सकता है molecule हो सकता है, ion हो सकता है, कुछ भी हो सकता है तो एक mol का version किसके बराबर होता है molar mass के बराबर होता है, अच्छा एक mol में कितने particle होंगे, 6.022 into 10 to the power 23 एक mol में 6.022 into 10 to the power 23 particles अच्छा यहां पर क्योंकि हम sphere बोल रहे हैं तो मैं लिख देता हूँ, sphere है न तो 6.022 into 10 to the power 23 sphere equal to molar mass अच्छा molar mass को मैं M से denote करता हूँ and by the way molar mass grams में होता है यह आपको पता होगा molar mass gram में होता है क्योंकि अगर आपने AMU लिख दिया तो वो या तो atomic mass होगा या फिर molecular mass फरक है, atomic mass, molecular mass AMU में होता है, जबकि molar mass grams में होता है, क्योंकि molar mass 1 mole का वजन है देखा जाए तो दोनों का magnitude same है जैसे oxygen oxygen का molecular mass जो है वो होता है 16, sorry अगर atomic form में है अगर oxygen atomic form में है तो उसका atomic mass होगा 16 AMU और अगर molecular form है that means O2 है, तो उसका वजन होगा 32 AMU तो जो भी हो, atomic mass हो, molecular mass हो AMU में होता है लेकिन अगर वही 1 mole का वजन निकालेंगे 1 mole का वजन तो वो कहलाएगा molar mass तो अगर 1 mole of सिर्फ oxygen का निकालेंगे तो 16 AMU हटा के उसकी जिगा क्या डालेंगे, gram तो 16 gram और अगर O2 लेंगे तो ये भी molar mass है O2 का कितना हो जागा 32 gram correct तो 6.022 10 to the power 23 स्पीर का वजन is M gram तो इसका मतलब 1 स्पीर का वजन कितना होगा 1 स्पीर का वजन होगा M divided by 6.022 10 to the power 23 अच्छा क्या होता है कि इसी को हम लोग ये जो 6.022 10 to the power 23 है इतना लंबा कौन लिखेगा तो इसको हम लोग Na लिख देते हैं Na का मतलब क्या हो गया Avagadro number What is Na Na is Avagadro number ये जो Na है ये Avagadro number है इतना Avagadro number See ये जो कल्कुएशन की है ये कुछ ऐसा खास नहीं है सीधी सी बात है 1 mole का वजन Molar मास के बराबर होता है तो एक पार्टिकल का वजन कितना होगा Molar मास divided by 6.022 into 10 to the power 23 तो ये हर एक स्पेर का वजन आ गया बस अब इसी चीज़ को हम लोग ये जो स्पेर का वजन है इसको हम लोग यहाँ पर डाल देंगे ठीक है ये जो हमने निकालना एक स्पेर का वजन इस एक स्पेर के वजन को हम लोग इधर पर डाल देंगे तो ज़रा note करना formula क्या बन जाएगा तो formula बन जाएगा density equal to number of sphere number of sphere को हम लोग z से denote करते है ठीक है ये जो number of sphere है इसको हम लोग z से denote करते है this is denoted by z चाहिए तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इसको हटा करके थोड़ा सा और add up कर देता हूँ number of sphere को हम लोग z से denote करते है ओके अल्राइट इंटो mass of each sphere mass of each sphere तो दिखिए ये जो z है z तो हमने लिख दिया गलती से भी यह मत समझें न कि z is atomic number यहाँ पर z atomic number नहीं है इससे पहले जबी भी आपने solve किया तो z symbol बनाए रखा atomic number के लिए z is the atomic number right यहाँ पर z atomic number नहीं है यहाँ पर z atomic number नहीं है यहाँ पर z यह बता रख यह बताता है कि उस unit cell के अंदर कितने sphere है तो fcc होगा तो 4 bcc होगा तो 2 simple cubic होगा तो 1 correct ओके तो यह z हो गया into mass of each sphere हर एक sphere का mass कितना है तो वो यह देखो यह हमने निकाला है हर एक sphere का mass कितना कितना m by na m divided by na okay divided by volume of unit cell तो unit cell का volume क्या होगा aq बस density of unit cell यह unit cell की density है किस किस के क्या मतलब होते है तो मैं इसको side में लिख देता हूँ तो यहां पर यह जो z है z represent कर रहा है number of sphere in unit cell number of sphere in unit cell इसको यह मत समझ लेना कि atomic number है this is number of sphere in unit cell दूसरा m जो है वो molar mass है m जो है वो molar mass है अब कई बार question देने वाला इसको molar mass ना बोल करके molecular mass बोल देता है यह atomic mass बोल देता है तो घबराने की जरुरत नहीं है because जो magnitude है वो तो same ही रहता है जैसे मैं बोलता हूँ oxygen का O2 का let's say O2 O2 का molecular mass is 32 amu और वही चीज़ जब molar mass बन जाएगी तो वह 32 grams होगी तो 32 तो दोनों में ही है ना तो घबराने के जरुरत नहीं है अगर question देने वाले ने molar mass दिया है कोई बात नहीं molecular mass दिया है कोई बात नहीं atomic mass दिया है कोई बात नहीं क्योंकि ultimately जो उनका magnitude है वो तो same ही होना है क्या atomic mass और molecular mass same होता है see the thing is atomic mass होगा उसमें जितने component है उसके साथ multiply कर दो तो molecular mass आ जाएगा जैसे oxygen oxygen का atomic mass होता है solar अब अगर o2 है तो solar को 2 से multiply कर दो तो molecular mass आ गया तो यह भी कोई tension वाली बात नहीं है तो m represent molar mass a represent करता है length of length of unit cell and na जो है वो तो fix है बाई एने तो evagadro number है एने इस evagadro number एने इस एवगड़ो number एने इस evagadro number correct तो इस इस दा density of a cubic crystal यह है density of cubic crystal z into m divided by a cube into na तो चलो अभी इसके पर question solve कर लिया जाए let's solve a question on this तो इसको उतार लीजेगा इसको copy कर लीजेगा question solve करते हैं तो question है यहां पर देखिए atom x is in fcc यह जो atom x है यह किसमें fcc में है atom x जो है this is in fcc तो चलिए मैंने लिख दिया atom x fcc में है okay अगर atom x fcc में है तो मुझे बताइए क्या यहां से आप यह बोल सकते हैं कि z का value 4 है क्या यहां से आप z का value 4 निकाल सकते हैं yes तो एक चीज हमको मिल गई दूसरा चीज atomic mass बता रखा है 80 amu अब जैसे कि मैंने आपको बोला डरने के जरुरत नहीं है जो given है लिख लो तो यहां से यहां से आपको जो m का value निकल के मिलेगा वो मिलेगा 80 पर क्योंकि यह molar mass है तो इसको किसमें लिखना है ग्राम्स में किसमें लिखो गया आप ग्राम्स में दिया amu में पर magnitude तो वही रहेगा ना 80 amu को 80 gram कर दो तो molar mass हो गया उसका तो molar mass भी चलो निकल गया उसके बाद अगली चीज the radius of atom is अब atom का जो radius है atom का जो radius है कितना है 141 picometer atom का जो radius 141 picometer है find the density चलो अब यह density देख लेते हैं तो density का formula क्या होता है तो density is z into m divided by a cube into na करेक्ट यही होता है density equal to z into m divided by a cube into na बस जो जो पता है formula डाल देते हैं तो चलो डाल देंगे formula में तो density is equal to density is equal to z कितना है 4 molar mass कितना 40 divided by a cube क्या है अब यहांपर आगे a cube दिया हुआखक्या तो r है यह देख़ो दिया हुआ थो radius है लेकिन यह आप डालना क्या है A डारना है, तो क्या आपको पता है A और R का संबंद क्या है क्या आप जानते है A और R का संबंद क्या है और यह जो संबंद है, यह FCC के हिसाब से निकालना है, यह जो संबंद है यह FCC के हिसाब से निकालना है, लेट में टेल यू, थोड़े time पहले आपने जो simple cubic unit cell पढ़ा था है ना simple cubic unit cell right तो simple cubic unit cell में आपने क्या पढ़ा था ठीक है simple cubic क्या पढ़ा था कि a equal to 2r के बराबर याद है fcc में आपने क्या पढ़ा रूट 2a equal to 4r ध्यान होगा bcc में क्या पढ़ा था रूट 3a equal to 4r कुछ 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 याद आया उस वक्वी मैंने आपको यह बोला था कि यह चीज़ बहुत important है इसको याद रखना simple cubic unit cell में a और r का रिलेशन क्या है a equal to 2r fcc में रिलेशन क्या है root 2a equal to 4r bcc में रिलेशन क्या है root 3a equal to 4r तो बताओ क्या अब clear है तो चलो यह वाला fund funder डाल देते हैं तो root 2a equal to 4r root 2a equal to 4r इसका मतलब a equal to 2 root 2r a equal to 2 root 2r तो यह जो a cube है चलो एक काम करते हैं फर्दर यह डाल देते हैं a equal to 2 root 2 into r की value कितनी आ जाएगी 141 picometer picometer कितना होता है 10 to the power minus 12 meter तो यह a का value आ गया यह a का value आ गया और इसका whole cube तो लीजिए तो यह बन गया 2 root 2 into 141 into 10 to the power minus 12 and इसका cube हो गया into avagato number 6.022 into 10 to the power 23 into 10 to the power 23 तो यह value आपने feed up कर दी अब आपको क्या करना है इसको solve कर लेना है है ना इसको क्या करना है solve कर लेना है तो कर लेंगे इसको solve अच्छा यह तो एक चीज़ हो गई इसको solve करने का एक आसन तरीका और बताता हूं मैं एक और आसन तरीका है यह देखिए यह जो मैंने लिखा ना root 2 a equal to 4r तो आप एक काम करो a equal to 4 by root 2r कर लो उसे साब से देखो a equal to 4 by root 2 कितना होता है 1.41 होता है कितना होता है 1.41 होता है into r की value कितनी है 141 pm तो क्या यह कट सकता है 1.41 से यह जब कटेगा तो कितने times कटेगा 100 times तो इसका मतलब a का value कितना निकल के आया 400 picometer a का value कितना निकल के है 400 picometer तो यह जो आपने किया ना आप चाहो तो ऐसे भी कर सकते थे density 4 into 40 divided by 400 picometer तो यह लो a का value 400 picometer मतलब 10 to the power minus 12 और इसका बन गया whole cube into 6.022 into 10 to the power 23 तो इसको ऐसे भी किया जा सकता है ठीक है बाकी जो continue करने का काम है वो आपका है तो इससे क्या निकल के आ जाएगा density what you will find is density अच्छा density की unit क्या होती है तो चेक करना की numerator किसमें है चेक करना numerator किसमें है किसमें numerator है ग्राम में है और denominator किसमें है obviously meter cube में है तो ग्राम पर meter cube तो जो इसकी density आएगी वो ग्राम पर meter cube में आएगी किलियर है किलियर है नहीं यह चीज तो इस तरीके से इस crystal की density निकल के आ गई एक और question जैसे देख लेते हैं इसको उतार लीजेगा और further solve करना है इसको अगला question sodium exist in BCC sodium जो है वो BCC में exist करता है ठीक है बाई तो BCC में exist करता है इसका मतब Z कितना रहा होगा 2 रहा होगा मिलगे आपने को एक चीज radius दिया होआ है radius is 173 PM ओके दूसरा mass कितना रहा होगा molar mass sodium का तो sodium का अपने को पता है 23 होता है क्या gram क्योंकि मैं molar mass बोट रहा हूं तो sodium केतना होता है 23 तो देखो यह जो uncommon वाली चीजे है वो उसका molar mass आपको दे दिया जाएगा लेकिन जो छोटे मोटे है इनका आपको याद रखना होगा जो सोडियम सोडियम का 23 होता है अपने को याद है इन्टो molar mass divided by a cube into na तो चलो z है हमारे पास yes so z is 2 molar mass 23 divided by a cube अच्छा तो a cube कैसे निकालेंगे तो क्योंकि यह bcc है तो bcc में relation क्या था root 3 a equal to 4 r तो इसका मतलब a equal to 4 by root 3 r तो चलो value डाल देते हैं तो value डालें तो देखो value जब डालेंगे तो a equal to 4 by root 3 r की जगा पर कितना 173 pm 173 pm अच्छा एक चीज़ जानते हो कि यह जो root 3 होता है देखो ज़रा यह जो root 3 होता है this root 3 is 1.73 अब जानते हैं बात को कि जो root 3 होता है यह 1.73 होता है root 3 की value 1.73 होती है तो 1.73 से जब यह कटेगा तो कितने times कटेगा 100 times तो उससाब से a का value जो निकल के आएगा वो 400 pm निकल के आएगा है ना pm तो देखो यह जो a है a is 400 pm तो 400 into 10 to the power minus 12 meter meter में आएगा और यह हो गया whole cube into avagaddo number कितना 6.022 into 10 to the power 23 बस numerator जो है वो gram में है and denominator meter cube में है बस बात खत्म अच्छा meter cube मेंने already लिखा हुआ है तो दुबारा नहीं लिखूँगा मैं यहापर तो इसको solve कर लीजेगा और जो भी answer होता है उसको calculate कर लीजेगा ठीक है उसको calculate कर लीजेगा ओके clear है यह चीज clear है understood understood तो क्या है sodium BCC में था तो Z की value 2 थी molecular mass जो है उसका या molar mass 23 है R की value क्या होगी तो वो तो दी विए 173 pm पर हमको तो A चीजी ना क्योंकि formula में तो A है तो BCC में A का और R का क्या relation होता है root 3 A equal to 4 R इसको याद कर लो simple cubic unit cell में A equal to 2 R face centered में root 2 A equal to 4 R BCC में root 3 A equal to 4 R बस उसी से हम लोग A निकाल लेंगे और A की value को यहाँ put कर देंगे तो A cube into Avogato number and now solve it city